Welcome to electronic study और फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मैथ की श्रृंखला में, जिसमें आज हम समझेंगे प्रतिशत का पार्ट टू। ठीक है ना, कुछ क्वेश्चंस के माध्यम से इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन दिया है, एक परीक्षा में सत्तर परसेंट लड़के उत्तीर्ण हुए यानी पास हुए एवं एक सौ पचास लड़के अनुत्तीर्ण हो गए यानी फेल हो गए, तो कुल कितने प्रतिशत लड़के थे जिन्होंने यह परीक्षा दी थी? तो कल अपन ने समझ लिया था इसका बेसिक कि कोई भी संख्या हो या कोई भी किसी भी चीज़ की बात की जा रही हो तो वो अपने आप में सौ परसेंट होता है। तो यहाँ पे लड़कों की संख्या भी कुल सौ परसेंट मान लेते हैं। उसमें से देखिए उन्होंने कहा है कि सत्तर परसेंट पास हुए, तो फेल कितने हुए होंगे? सौ में से सत्तर घटा लेंगे तो तीस परसेंट फेल हुए होंगे। ठीक है ना। अब जो फेल हुए हैं उनकी इन्होंने संख्या दी है डेढ़ सौ, यानी तीस परसेंट हमें पता है कि तीस परसेंट जो दिया गया है वो डेढ़ सौ है, और निकालना हमें कितना है, कुल निकालना है मतलब हंड्रेड परसेंट निकालना है। तो तीस परसेंट के बराबर रख लेंगे हम एक सौ पचास और सौ परसेंट के बराबर रख लेंगे एक्स, यानी वो एक्स संख्या एक्स संख्या होगी जितने भी बच्चे थे। अब क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर लेंगे, यानी तीस का गुणा कर लेंगे एक्स में और सौ का कर लेंगे डेढ़ सौ में। ठीक है ना। तो यहाँ देखिए तीस गुणित एक्स अपॉन एक सौ पचास गुणित सौ। अब इनको काट लेंगे तो एक्स की वैल्यू हमें मिल जाएगी पचास गुणित दस यानी पाँच सौ, यानी कुल संख्या कितनी आ गई पाँच सौ। ठीक है ना। I hope कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। हम जितने भी क्वेश्चन करेंगे उसमें किसी में भी हम फॉर्मूले का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि फार्मूला एग्ज़ाम में हमें भूल जाते हैं या कहीं का कहीं कुछ भी लगा देते हैं। ठीक है ना। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, किसी परीक्षा में चरण एक लड़का है जिसने चौवन अंक प्राप्त किए जो कुल अंकों का बहत्तर परसेंट के बराबर था, तो कुल अंक कितने थे उस परीक्षा में? तो देखिए चरण को जो है चौवन अंक मिले हैं जो कि बहत्तर परसेंट के बराबर है, तो कुल अंक पूछा है, तो हम क्या करेंगे, चौवन अपॉन बहत्तर गुणित परसेंट निकालना है तो सौ से गुणा कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा तीन गुणित पच्चीस यानी पचहत्तर अंक। ठीक है ना, ये काफ़ी इजी था। आगे देखते हैं, एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक चाहिए थे, यानी कोई परीक्षा हुई उसमें यदि उसको उत्तीर्ण होना है तो उसको छत्तीस परसेंट अंक चाहिए होंगे। रविंद्र नाम का लड़का था, अब उसको देखिए चौबीस प्रतिशत अंक प्राप्त हुए और वो नौ अंकों से फेल हो गया, तो कुल पूर्णांक क्या था? अब देखिए छत्तीस परसेंट चाहिए थे, चौबीस परसेंट मिले, तो छत्तीस में से चौबीस हम घटा लेंगे, यानी बारह परसेंट अंक उसको और मिल जाते तो वो पास हो जाएगा। और बारह परसेंट कितने के बराबर है, नौ अंकों के बराबर है, क्योंकि नौ अंक से फेल हुआ, तो बारह परसेंट की वैल्यू क्या हो गई, नौ, यानी बारह परसेंट बराबर नौ। और निकालना हमें कितना है, कुल अंक यानी हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट बराबर रख लेंगे एक्स। अब इनका हम वही करेंगे तिर्यक गुणा, तो देखिए बारह गुणित एक्स अपॉन नौ गुणित सौ, अब इनको काट लेंगे तो हमारा आ जाएगा पचहत्तर अंक। ठीक है ना।
तो आई होप कि आपको यहाँ तक सब समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए, एक छात्र को परीक्षा में पास होने के लिए तैंतीस प्रतिशत अंक चाहिए थे। पच्चीस प्रतिशत अंक प्राप्त करके वह चालीस अंकों से फेल हो गया, तो कुल पूर्णांक कितने थे? अब देखिए, यदि उसको तैंतीस प्रतिशत अंक मिलते तो वो पास हो जाता, लेकिन उसे पच्चीस प्रतिशत अंक मिले, यानी तैंतीस और पच्चीस में अंतर कितने का है? आठ परसेंट, यानी आठ परसेंट अंक उसे कम मिले, ठीक है ना। और अंकों में कितने मिले? चालीस अंक, तो आठ परसेंट की वैल्यू चालीस अंक हुई कि नहीं हुई, ठीक है ना। तो आठ परसेंट बराबर है चालीस अंक, तो सौ परसेंट बराबर एक्स है। अब इनका फिर से तिर्यक गुणा करेंगे तो आठ गुणित एक्स अपॉन सौ गुणित चालीस। अब इनको हम काट लेंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? पाँच सौ, यानी कुल परीक्षा में जो अंक थे वो पाँच सौ थे। अब यही क्वेश्चन यदि आप फॉर्मूले से करेंगे तो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगा ये, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। एक आदमी अपने वेतन का पैंसठ परसेंट खर्च करता है एवं प्रति माह पाँच सौ पच्चीस रुपये बचाता है, तो उसकी मासिक आय क्या होगी? अब देखिए, कोई भी इंसान, कोई भी आदमी जो है वो पैसे कमाता है तो हंड्रेड परसेंट कमाता है। अब उस हंड्रेड में से वो पैंसठ परसेंट खर्च कर दे रहा है, यानी सौ में से हम पैंसठ घटाएंगे तो बचा कितना? पैंतीस। तो उसकी बचत कितनी है? पैंतीस परसेंट। और क्वेश्चन में दिया है वह पाँच सौ पच्चीस रुपये कमा रहा है, तो पैंतीस परसेंट जो बचत है वो पाँच सौ पच्चीस के बराबर है, ठीक है ना। तो पैंसठ पैंतीस परसेंट बराबर पाँच सौ पच्चीस, और सौ परसेंट हमें निकालना है तो सौ परसेंट बराबर हो जाएगा एक्स। अब इनका कर देंगे तिर्यक गुणा, यानी सौ गुणित पाँच सौ पच्चीस अपॉन पैंतीस गुणित एक्स। अब इनको हम काट लेंगे या एक दूसरे से भाग दे देंगे तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? पंद्रह सौ, यानी उसकी मासिक आय कितनी है? पंद्रह सौ रुपये। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छः। एक टोकरी में चार सौ अंडे हैं, इनमें से आठ दर्जन सड़ गए, टोकरी में बचे हुए सही अंडों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अब देखिए, इन्होंने कहा आठ दर्जन सड़ गए। अब एक दर्जन में कितने होते हैं? बारह। तो आठ दर्जन में बारह गुणित आठ छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, यानी चार सौ में से छियानवे अंडे जो हैं वो ख़राब हो गए, तो बचे कितने? चार सौ में से छियानवे घटा देंगे तो तीन सौ चार हमारे सही बचे। लेकिन इन्होंने पूछा है कि प्रतिशत में बताओ कि कितने प्रतिशत अंडे मतलब सही हैं। तो कुल अंडे थे चार सौ और तीन सौ चार हमारे पास सही बचे, तो परसेंट कितनी में? तो देखिए तीन सौ चार अपॉन कुल मतलब चार सौ गुणित परसेंट के लिए सौ लगा लेंगे। अब इनको काट लेंगे तो हमारा आ जाएगा छिहत्तर परसेंट, यानी छिहत्तर परसेंट अंडे सही बचे हुए हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन, चालीस प्रतिशत लोग जो हैं वो चाय पीते हैं, पचास प्रतिशत लोग कॉफ़ी पीते हैं एवं दस परसेंट लोग जो हैं वो चाय व कॉफ़ी दोनों पीते हैं। तो कितने प्रतिशत लोग हैं जो ना तो चाय पीते हैं ना ही कॉफ़ी पीते हैं? अब देखिए इसको एक वेन डायग्राम से करते हैं। देखिए चाय पीने वालों की संख्या कितनी है? तीस है। कॉफ़ी पीने वालों की चालीस है, ठीक है ना।
सॉरी, चाय पीने वालों की संख्या है चालीस प्रतिशत, कॉफ़ी पीने वालों की संख्या है पचास प्रतिशत और दस परसेंट ऐसे हैं जो दोनों पीते हैं। तो इस दस परसेंट को हम कहाँ, दोनों के बीच में रख लेंगे, ठीक है ना। अब ये जो दस परसेंट ये दोनों में शामिल हैं तो दोनों में से हम घटा देंगे। चालीस में से दस घटाया तो बचा कितना, तीस। पचास में से दस घटाया तो कितना बचा, चालीस। अब देखिए नया क्या आया, चाय जो पीते हैं वो तीस परसेंट पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं वो चालीस परसेंट। आई होप कि आपको ये वेन डायग्राम समझ में आया होगा। फिर से समझा देता हूँ। देखिए चाय जो पीते थे वो चालीस परसेंट थे और जो कॉफ़ी थी पीते थे वो थे पचास परसेंट और जो दोनों पीते थे वो थे दस परसेंट। अब दोनों में से हम इनको अलग करें यदि, तो चालीस में से दस जाएगा तो तीस बचा और पचास में से भी दस जाएगा तो चालीस बचा। यानी नया अनुपात हमारा क्या बना, चाय पीने वाले तीस परसेंट, कॉफ़ी पीने वाले चालीस परसेंट और दस परसेंट ऐसे हैं जो दोनों पीते हैं। तो इनको जोड़ देंगे तो हो जाएगा अस्सी प्रतिशत। अब इनने पूछा है कि कितने परसेंट नहीं पीते हैं, मतलब कोई भी चीज़ इनमें से नहीं पीते, तो कुल होता है हंड्रेड परसेंट, जिसमें से अस्सी परसेंट हम घटा देंगे तो बीस परसेंट ऐसे लोग आ जाएंगे जो ना तो चाय पीते हैं ना कॉफ़ी पीते हैं। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। राम अपने वेतन के चौदह परसेंट की बचत करता है, जबकि श्याम बाईस परसेंट की बचत करता है। यदि दोनों समान वेतन पाते हैं व श्याम पंद्रह सौ चालीस रुपये बचाता है तो राम की बचत बताइए। अब देखिए इसमें दोनों की आय तो बराबर है, लेकिन बचत और खर्च का अनुपात अलग अलग है। यानी हम किसी एक की आय भी निकाल लें तो हमें दोनों की आय पता चल जाएगी। अब निकालते हैं। देखिए श्याम जो बचत करता है क्वेश्चन में दिया है बाईस प्रतिशत, तो उसकी आय निकालें। बाईस परसेंट बराबर दिया है पंद्रह सौ चालीस, यानी वो पंद्रह सौ चालीस बचाता है, जो कि बाईस परसेंट के बराबर होगी, क्योंकि बाईस परसेंट उसकी बचत है। तो उसकी सौ परसेंट आय क्या होगी, सौ गुणित सौ परसेंट बराबर एक्स। अब इनको तिर्यक गुणा कर लेंगे तो बाईस गुणित एक्स आ जाएगा और पंद्रह सौ चालीस गुणित सौ, इनको हम काट लेंगे तो उसकी आय आ जाएगी सात हज़ार रुपये। तो ये किसकी आय आ गई, श्याम की। और हमसे क्वेश्चन में पूछा है राम की बचत क्या होगी। देखिए देखिए क्या है, चूंकि दोनों की आय समान है इसलिए राम की आय भी सात हज़ार होगी। अब राम की बचत पूछी है तो क्या करेंगे, इसमें क्वेश्चन में दिया है कि राम अपने वेतन के चौदह परसेंट की बचत करता है, ठीक है ना। तो सात हज़ार का चौदह परसेंट क्या होगा, सात हज़ार गुणे चौदह बटे सौ। अब इसको हम काट लेंगे तो आंसर आ जाएगा नौ सौ अस्सी रुपये, यानी सात हज़ार में से वो नौ सौ अस्सी रुपये की बचत करता है। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं।
नौवां क्वेश्चन है, यदि 24 कैरेट सोने को 100% शुद्ध सोना माना जाए तो 22 कैरेट सोने की आ, सोने में शुद्ध सोने की प्रतिशतता ज्ञात कितनी होगी? 24 कैरेट जो सोना है उसको यदि 100% माना जा रहा है तो 22 कैरेट जो सोना होगा उसकी शुद्धता पूछिए। तो क्या करेंगे, देखिए 24% की वैल्यू 100% के बराबर है तो 22% की किसके बराबर होगी, माना एक्स के बराबर होगी। अब हम क्या करेंगे, इनका तिर्यक गुणा कर लेंगे, यानी 22 गुणे सौ अपॉन चौबीस गुणित एक्स बराबर, इनको काट लेंगे तो आ जाएगा ग्यारह सौ बटे बारह, और जब ग्यारह सौ में बारह से भाग देंगे तो हमारा आएगा इक्यानवे सही दो बटे तीन प्रतिशत, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आपको आज का ये सेशन पसंद आया होगा और साथ ही साथ जितने भी क्वेश्चन थे सारे आपको समझ में आए होंगे। तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें। इसके साथ प्रतिशत में हम एक और क्लास लेंगे जो कि कल होगी, उसके बाद हम किसी नए चैप्टर पर आगे बढ़ेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, जुड़े रहिए इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।